S. Chand presents educational video lectures as per the new UGC CBCS curriculum. Absolutely free. Difficult science concepts made easy. Study anywhere, anytime.
आपने देखा होगा कई बार केचप की बोतल में से केचप बाहर नहीं आता है, पर अगर उसी की जगह उस बोतल में पानी भरा होता तो क्या आप ये चीज़ सोच सकते थे कि उसे पलटने पे वो पानी बाहर नहीं आएगा? मेन जो इसमें फ़र्क है वो है कि जो आपका फ्लूइड है उसकी viscosity का एंड उसके किसी पाइप में या किसी ऑरिफाइस में से फ्लो का। Hello everyone, I am doctor Sachin Kumar, welcome to S Chand academy. अगर आप इस टॉपिक को और अच्छे से पढ़ना चाहते हैं तो आप एस चांद पब्लिशिंग की इस बुक को रेफ़र कर सकते हैं। इसके ई बुक का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो बेसिकली आज जो हम फिनोमिना पढ़ने वाले हैं वो है कि एक पाइप में अगर मैं कुछ लिक्विड, जैसे कि एक पानी हो गया या किसी एक और लिक्विड को अगर मैं फ़्लो करूं, ठीक है, लिक्विड नहीं वैसे तो मैं मुझे फ्लूइड बोलना चाहिए, लेकिन मैं एक सिंप्लिसिटी के लिए, इमेजिनेशन के लिए अभी सिर्फ ये दो लिक्विड्स का एग्जांपल ले रहा हूँ। एक पानी और एक आपके पास हनी हो सकता है। तो अगर इन दोनों को मैं कंपेयर करूं तो कौन सा जल्दी फ्लो करेगा? सो ऑब्वियसली आपको पता है कि पानी उसमें से पहले फ्लो करके निकल जाएगा। एंड अब जो उसमें अगर मैं सेकंड एग्जांपल लूँ यहाँ पर कि मेरे पास एक ट्यूब है जिसमें से मैं हनी को फ्लो करवा रहा हूँ। अब मैंने अगर उसकी रेडियस को मैंने डबल कर दिया तो क्या वो फास्टर उसमें से फ्लो कर सकता है? या मैंने अगर उसकी लेंथ को बढ़ा दिया तो क्या अब वो फास्टर फ्लो कर सकता है? तो क्या इस तरीके का फिनोमिना रहेगा जिससे मैं एक पाइप में से एक विस्कस फ्लूइड के फ्लो को मैं जज कर सकूं कि कितना वॉल्यूम per unit time उसमें से पास हो रहा है। इसको हम पॉइजलीज फॉर्मूले से समझ सकते हैं। तो पॉइजली फॉर्मूले में हम ओवरऑल ये डिराइव करेंगे या ये समझेंगे कि कितना वॉल्यूम per unit time किसी पाइप में से पास हो सकता है। लेकिन उससे पहले हम एक बेसिक फिनोमिना समझ सकते हैं जो कि है हमारे पास viscosity. तो viscosity आपके पास क्या है कि मान लीजिए कोई भी जो फ्लूइड है वो मूव करना चाह रहा है तो उसकी लेयर्स जो हैं वो एक दूसरे के रिस्पेक्ट में मूव करती हैं। आपने जनरली देखा होगा जैसे कि एक मान लीजिए जैसे एक नदी में पानी बह रहा है तो नीचे का जो पानी है वो स्लो बहता है, ऊपर का पानी फास्ट बहता है, ठीक है। तो इस तरह की कई तरह की चीज़ें आपने देखी हैं कि जिसमें जो फ्लूइड है उनके लेयर्स में इंटरेक्शन होता है। तो मैं एक फ्लूइड कंसीडर कर रहा हूँ जिसमें फ्लूइड की एक लेयर जो है वो ऊपर मूव कर रही है, ठीक है, और एक जो लेयर है वो उसके नीचे मूव कर रही है फ्लूइड की। सो जस्ट बिकॉज ये जो लेयर है ये ऊपर और नीचे दोनों से इंटरेक्ट कर रही है, तो ये हम मानकर चलते हैं कि नीचे की जो लेयर है वो u वेलोसिटी से मूव कर रही है एंड ऊपर की जो लेयर है ये u plus d u velocity से मूव कर रही है। इसका एरिया मैं a कंसीडर करता हूँ इन लेयर्स का, एंड इसमें हम कंसीडर करते हैं कि ओके dx इसके इन दोनों के बीच में डिस्टेंस है। नाउ जो अब विस्कस फोर्स है, ओवरऑल क्या है कि एक लेयर ड्रैग करते हुए दूसरे से जाएगी, ओवरऑल ये इससे चिपकी हुई है, इससे इंटरेक्ट किए हुए है। तो जब ये इससे जो इंटरेक्ट किए हुए है तो उस केस में आपके पास क्या है कि हम कंसीडर ले रहे हैं, कर रहे हैं कि जो viscosity की वजह से जो फोर्स एक्ट कर रहा है फ्लूइड पे वो क्या है। तो मैं इसको फोर्स ऑफ viscosity ये नाम दे रहा हूँ। So that is proportional to the area. जितना इस लेयर का एरिया ज़्यादा होगा उतना वो निचले लेयर से आपका इंटरेक्ट ज़्यादा करेगा और उतना viscosity ओवरऑल उसके फ्लो को वो रोकेगा। इसके बाद ये जो आपके पास फोर्स ऑफ viscosity है, जो ओवरऑल एक तरह से जैसे आप फ्रिक्शन की बात करते हैं या आप इस तरह से डैम्पिंग फोर्स की बात करते हैं, उसी तरीके से ये भी क्या है, ये फ्लो को रोकना चाहता है। ओवरऑल ये एक ऐसी प्रॉपर्टी है। नाउ तो दिस इज प्रोपोर्शनल टू जो आपके पास वेलोसिटी ग्रेडियंट है। So this quantity d u by d x, तो d u by d x आपके पास वेलोसिटी का जो डिफरेंस है पर यूनिट स्पेस, तो ये आपके पास क्या है, ये भी जो फोर्स ऑफ viscosity है इसके प्रोपोर्शनल है। एंड हमें पता है कि ये जो है फोर्स ऑफ viscosity ये नेगेटिव अपोजिट डायरेक्शन में है, जिस डायरेक्शन में वो जाना चाहता है उससे अपोजिट है। सो ओवरऑल ये एक्सप्रेशन हमारे पास बनेगा माइनस, अब यहाँ हम एक क्वांटिटी न्यू लगा देते हैं जो कि कांस्टेंट है in this condition, A d u by d x.
तो यहाँ हमें ये बात समझ में आई क्योंकि this is coefficient of viscosity, जो कि ओवरऑल हर मटेरियल के लिए अलग-अलग हो सकता है। वाटर के लिए यही वैल्यू कम होगी, हनी के लिए यही वैल्यू ज़्यादा हो सकती है। ए एरिया जित जो भी लेयर्स हैं हमारे पास, जितना भी लिक्विड का जो भी हमारे पास फ्लूइड है उसका जितना स्प्रेड है कि उसकी एक लेयर का एरिया और दूसरी लेयर का एरिया कितना एक दूसरे से इंटरेक्टेड है उस पर डिपेंड करेगा, और इनके वेलोसिटी ग्रेडियंट पे डिपेंड करेगा। तो ये हमारे पास ओवरऑल एक फॉर्मूला आता है जो कि इस केस में है। नाउ अगर हम, अ, poiseuille's formula देखें तो वो बेसिकली आपका चल रहा है कि एक पाइप जो आपके पास है, हमने एक पाइप कंसीडर की, इस पाइप का यहाँ पर मैं ए एरिया कंसीडर कर रहा हूँ, तो इस पाइप में से आपका जो फ्लूइड है वो फ्लो कर रहा है, एंड जब ये फ्लूइड इसमें फ्लो कर रहा है तब हमें देखना है कि ओवरऑल अगर मैं एक स्टेडी फ्लो की बात करूं तब इसमें कितना वॉल्यूम per unit time, मतलब ओवरऑल इसकी रेडियस, इसके लेंथ, हर चीज़ के ऊपर वो किस तरह की डिपेंडेंस आपकी शो करता है। एंड अब हम इसमें कुछ कंसिडरेशंस ऐड कर लेते हैं कि इसकी लेंथ जो है वो एल है, इसकी रेडियस जो है वो आर है, स्मॉल are. तो इसके अंदर जो फ्लूइड अभी फ्लो कर रहा है तो अब वो फ्लो इस तरीके से कर रहा है कि बेसिकली बीच में इसकी वेलोसिटी जो है आपके फ्लूइड की वेलोसिटी वो सबसे ज़्यादा है, उसके बाद उससे इंटरेक्ट करते हुए अगली लेयर की वेलोसिटी कम है, उसके बाद और कम और कम, एंड फाइनली जो लेयर इस सरफेस से कांटेक्ट में है वो बिल्कुल रुकी हुई है। जो इस सरफेस से, इस पाइप के सरफेस से बिल्कुल एडजेसेंट है वो लेयर बिल्कुल रुकी हुई है। ये हमारी मतलब बेसिक जो कंसिडरेशंस हैं वो इसमें हैं। अब अगर मैं इसको एजम्पशंस के तौर पे बेसिक एजम्पशंस जो इस एक्सप्रेशन को करने के लिए हमें चाहिए, अगर मैं उसे पिन पॉइंट करना चाहूँ, ठीक है, तो वो हमारे पास क्या पॉइंट बनते हैं। सो, इस एग्जाम्पल में फर्स्ट पॉइंट हमारे पास बनेगा कि ये जो हमारे पास फ्लो है ये हमारे पास स्ट्रीमलाइन फ्लो है। स्ट्रीमलाइन फ्लो का मतलब क्या है कि ये बिल्कुल सीधा सीधा टर्बुलेंट फ्लो नहीं है।
तभी हम इसको क्वांटिफाई कर पाएंगे। अगर ये फ्लो किसी भी डायरेक्शन में टेढ़ा मेढ़ा जाता रहेगा तो टर्बुलेंट के तो मतलब इनफाइनाइट नंबर ऑफ स्कोप्स हो सकते हैं कि कोई किस कंडीशन में किधर मुड़ जाता है कोई फ्लूइड और उसकी वजह से क्या इंटरेक्शंस पैदा होती हैं। तो ये हम स्ट्रीमलाइन बिल्कुल सीधा सीधा फ्लो इसका हम ले रहे हैं, ये हमारी पहली कंसिडरेशन है। सेकंड जो इसमें कंसिडरेशन मैं मान रहा हूँ वो है जो भी हमारा फ्लूइड है जो पाइप से टच्ड है, ठीक है, so fluid in contact with pipe surface is at rest. तो जो फ्लूइड है वो क्या है, जो पाइप से बिल्कुल जुड़ा हुआ है वो क्या है, वो आपका रेस्ट पे है। अब इसका मैं एक बड़ा पॉपुलर आपको एग्जांपल दे सकता हूँ। जैसे कि आपने देखा होगा कि अ, अ, मतलब दिवाली के टाइम पे जब हम पंखों की सफाई करते हैं तो हम देखते हैं कि उसके ऊपर इतनी मिट्टी जमा है, पंखे के ऊपर काफ़ी मिट्टी जमा है। तो हम सोचते हैं कि भाई ये इतनी तेज़ हवा करता है, सारी मिट्टी उड़ जाती है, तो पंखे के ऊपर जो मिट्टी है वो कैसे जमा हो जाती है। तो बेसिकली जो Fluid Dynamics है वो ये कहती है कि पंखे से जब एक फ्लूइड को वो फ्लो करा रहा है तो पंखे से जो एडजेसेंट बिल्कुल एयर है वो फ्लो नहीं करती है, वो वहाँ पर रुकी रहती है, इसलिए उस पर मिट्टी इकट्ठी होती रहती है और वो मिट्टी उड़ती नहीं है। सो बेसिक चीज़ वही हम यहाँ पर मान सकते हैं कि फ्लूइड जो कॉन्टैक्ट में है पाइप से वो बिल्कुल एडजेसेंट वाला वो मूव नहीं कर रहा है, उससे अगले में मूवमेंट शुरू होती है, फिर और अगले में ज़्यादा मूवमेंट और अगले में ज़्यादा मूवमेंट, तो इस तरीके से पाइप में जो है वो आपका एयर फ्लो होती है। इसके अलावा नेक्स्ट थिंग मैं कंसिडर कर रहा हूँ कि let us consider मैंने यहाँ से इसके फर्स्ट सरफेस से एक P1 pressure यहाँ पे अप्लाई किया एंड सेकंड से सरफेस से कंसीडर P2 कोई प्रेशर यहाँ पर लग रहा है, ठीक है। अब ये किसी हर्डल की वजह से भी हो सकता है, हम खुद भी अप्लाई कर सकते हैं, या हो सकता है ये P2 zero ही हो, फाइन। तो ऑल पॉसिबल केसेस वो हम इसमें यहाँ पे ले सकते हैं। तो P1 एक प्रेशर है, P2 एक प्रेशर है। अब वो जो भी हमारा लिक्विड है, फ्लूइड है, वो एक डायरेक्शन में कब फ्लो करेगा, जब आपका P1 P2 से ज़्यादा होगा, ठीक है। तो लेकिन हम ओवरऑल ये कंसीडर कर रहे हैं कि ये जो फ्लो है ये स्ट्रीमलाइन फ्लो कब रहेगा, जब आपका किसी भी जो लेयर पे प्रेशर जो है वो सेम है।
मान लीजिए किसी भी पर्टिकुलर लेयर पे, मतलब यहाँ और यहाँ एक जो आपके पास हमने एक क्रॉस सेक्शन लेयर ली, वो क्रॉस सेक्शन के ऊपर अगर इन दोनों में प्रेशर पे फ़र्क है तो ये तो विद इन द लेयर ही मूव करने लग जाएगा। तो अगर ये with in the layer move करने लग जाएगा तो वो स्ट्रीमलाइन फ्लो तो रहेगा नहीं। तो ये क्या है, अगर मैं ओवरऑल बोल रहा हूँ कि स्ट्रीमलाइन फ्लो, तो स्ट्रीमलाइन फ्लो के साथ ये मैं मान सकता हूँ कि ये कहीं ना कहीं इनबिल्ट एक तरह का ऑप्शन है कि आपके पास किसी भी क्रॉस सेक्शन में जो प्रेशर है वो आपके पास कांस्टेंट रहेगा। तो हम इसको एक अलग से पॉइंट भी लिख सकते हैं या स्ट्रीमलाइन फ्लो के साथ आ, मतलब उसी का एक डिराइव्ड फॉर्म भी मान सकते हैं कि ठीक है, एक क्रॉस सेक्शन, ठीक है, उस पर आपके पास क्या है, प्रेशर इज अ कांस्टेंट। तो कांस्टेंट की जगह हम इसे कह सकते हैं कि इज अ फिक्स वैल्यू। तो is a fix value. So yes, तो ये आपके पास एक कंसिडरेशन है जो सेमिनार लेमिनार फ्लो के लिए uh, ज़रूरी है। फोर्थ, अब बेसिकली अगर ये प्रोसेस जो है वो बड़ा स्लो स्लो होगा तो तो हम मान सकते हैं कि चलिए कि ये जो फ्लो है वो स्ट्रीमलाइन बना रहेगा। अगर यही प्रोसेस जो है वो हम किसी रैंडम तरीके से या बाय फोर्स बड़ी तेज़ी से करने लगते हैं तो उसमें बहुत सारे अलग-अलग तरह के इंटरेक्शंस और भी पॉसिबल हो सकते हैं जिससे स्ट्रीमलाइन फ्लो बिगड़ सकता है। तो हम कह सकते हैं कि ओवरऑल ये जो प्रोसेस है, ठीक है, इसमें या जो फ्लूइड की काइनेटिक एनर्जी है, kinetic energy of fluid is low. तो ओवरऑल काफ़ी स्लोली जो है वो हमारा जो फ्लूइड है वो इस पाइप में फ्लो कर रहा है। अब इन कंसिडरेशंस के साथ हम बेसिकली समझ सकते हैं कि अब इसमें इसके फ्लो को हमने स्टडी करना है कि ये कितना फ्लो पर यूनिट वॉल्यूम हमारे पास होगा। तो अगर मैं इसी पाइप का एग्जांपल ले रहा हूँ तो इसी पाइप में से जब मैंने एक तरफ P1 प्रेशर अप्लाई किया हुआ है, एक तरफ P2 प्रेशर अप्लाई किया हुआ है, तो नेट प्रेशर यहाँ पर कितना बनता है। तो इस केस में नेट प्रेशर को मैं कंसीडर कर सकता हूँ कि delta P which is equal to P1 minus P2। तो P1 और P2 के डिफरेंस से आपके पास डेल्टा P आता है। सो, यहाँ पर अगर मैं कहूँ कि एक्सटर्नल जो मैं फोर्स यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा हूँ उस केचप को बोतल से निकालने के लिए, तो वो मेरे पास क्या है, डेल्टा पी प्रेशर मैंने अप्लाई किया। तो ओवरऑल मैं इसको कैसे समझूं कि delta P pressure into This cross section area, इतना मैंने फोर्स लगाया होगा इसको पुश करने के लिए। तो ये क्या है, ये मेरे पास इक्वल टू फोर्स है जो मैं एक्सटर्नली लगा रहा हूं इस फ्लूइड को पुश करने के लिए। नाउ अलोंग विद दिस हमें पता है कि ये जो मैं उसको पुश करने के लिए फोर्स लगा रहा हूं, इसके साथ एक और फोर्स यहाँ पर अप्लाई हो रहा है। वो फोर्स क्या है? वो है आपका viscosity की वजह से कि वो फ्लूइड को रोकने की कोशिश कर रहा है। तो viscosity वाला अगर मैं फोर्स की बात करूं कि जो फोर्स लग रहा है viscosity की वजह से, so that is equal to negative of mu A D U by D X. तो ये हम अभी जस्ट पिछले सेक्शन में थोड़ी देर पहले हम इसमें को डिस्कस कर चुके हैं। अब ये दो फोर्सेज हैं, एक एक्सटर्नल फोर्स है उसको चलाना चाह रही है, एक ये अपोजिट फोर्स है, नेगेटिव साइन रिप्रेजेंट कर रहा है अपोजिट डायरेक्शन, तो ये अपोजिट फोर्स है जो उसको रोकना चाह रही है। नाउ अब क्या है कि बेसिकली जो भी कोई फोर्सेस हैं, अगर कोई नेट फोर्स किसी चीज़ पे होती है तो वो सिस्टम एसेलरेट करता है। लेकिन हम क्या कह रहे हैं, हम कह रहे हैं कि जी यहाँ पर स्ट्रीमलाइन फ्लो है, एक स्टडी फ्लो चल रहा है, कांस्टेंट फ्लो। तो एक कांस्टेंट फ्लो के केस में क्या होगा कि नेट फोर्स जो आपके सिस्टम पे है वो ज़ीरो होनी चाहिए। तो जब नेट फोर्स ज़ीरो होगी तभी जो आपके पास, अ, ओवरऑल जो फ्लो है वो जो वेलोसिटी है वो कांस्टेंट बनी रहेगी। तो उसके लिए हम क्या कर रहे हैं, इन दोनों फोर्सेस को, एक्सटर्नल फोर्सेस और विस्कोस फोर्सेस को, इनको आपस में इक्वल रख देते हैं। नाउ यहाँ पर एक ध्यान देने वाली बात यह है कि दिस पॉइंट ए, ये जो आपके पास एरिया है ये है आपके पास इस सरफेस का एरिया, एंड ये जो आपके पास एरिया है इसको मैं ए की जगह ए डैश से रिप्रेजेंट कर सकता हूँ। ये है जो भी आपके फ्लूइड मूव कर रहे हैं उस फ्लूइड में दो लेयर्स के जो कॉन्टेक्ट का एरिया है वो एरिया, उसको हम यहाँ ए डैश से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। सो, ये ए और ए डैश ये आपके इक्वल नहीं है, so they are different identities. So अब हम इसको इक्वेट करके जो हमारा poiseuille's formula है, जिससे हम कितना वॉल्यूम per unit time एक पाइप में से, एक कैपिलरी में से फ्लो कर सकता है किसी फ्लूइड का, वो हम फाइंड आउट कर सकते हैं। वो एक्सप्रेशन हम सॉल्व करेंगे, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद।
Welcome to S Chand Academy. Myself Dr. Mamta Sethi, and I am here to explain you the various concepts related to the states of matter and chemical kinetics. So stay connected, like, subscribe and share, and do not forget to press the bell icon.
Welcome back to S Chand academy. Break पर जाने से पहले हमने viscosity के बारे में डिस्कस किया था एंड poiseuille's फॉर्मूले को डिराइव करने के लिए एक स्टेप हम आगे बढ़ गए थे। तो मैं बेसिक एक डायग्राम बनाता हूँ एंड उसके अकॉर्डिंग हम जो एक्सटर्नल फोर्स हम अप्लाई कर रहे हैं और विस्कस फोर्स उसको हम इक्वल करते हैं उस पर्टिकुलर कंडीशन के लिए। सो लेट्स लुक एट कि मेरे पास जो एक पाइप है, इस पाइप में इस पाइप की लेंथ हम कंसीडर कर रहे हैं, okay so this is L length. Now अब इसमें मैं कंसीडर कर रहा हूँ कि एक पर्टिकुलर लेयर, क्योंकि ओवरऑल जो ये आपके पास इंटरेक्शन है वो लेयर्स के बीच में हो रहा है जिसकी वजह से viscosity है, तो मैं कंसीडर करता हूँ कि ओके सेंटर से एक्स डिस्टेंस पे आपके पास एक लेयर है लाइक दिस, एंड उससे जो बिल्कुल next layer, adjacent next layer, वो हम मान लेते हैं कि ओके वो आपके पास है x plus d x length पे। So x plus d x length पे इतनी रेडियस के ऊपर आपके पास नेक्स्ट लेयर है। तो दो लेयर हैं, एक लेयर x सेंटर से x के ऊपर हम सिलेंड्रिकल लेयर कंसिडर किए जो कि पाइप के शेप में ही है, एंड उससे जस्ट एक नेक्स्ट लेयर ये हमने कंसिडर की है। सो नाउ जो हमारे पास इक्वेशन है, so that is like this, nu A d U by d x. अब this area is A dash and second is कि जो मेरे पास यहाँ पे प्रेशर है डेल्टा पी जो इस ओवरऑल अप्लाई हो रहा है इसके ऊपर, ये एक सरफेस एरिया ए पे अप्लाई हो रहा है। तो अब ये जो एक्सप्रेशन है with a minus sign of the viscosity, इसे हम अब सॉल्व करेंगे। इसमें अब ये जो हमारे पास स्ट्रक्चर है इसको अगर मैं देख रहा हूँ कि ओवरऑल ये मेरे पास x के ऊपर एक लेयर है एंड अगली जो मेरे पास लेयर है वो x प्लस डी एक्स के ऊपर है। तो जो लेयर यहाँ पर इंटरेक्ट कर रही है जिसकी वजह से viscosity हो रही है वो क्या है, वो ये जो आपके फ्लूइड की लेयर है जो कि एक सिलेंड्रिकल फॉर्म में है वो आपके पास है। तो अगर इस लेयर को मैं ले रहा हूँ तो इसका एरिया क्या होगा बेसिकली, तो सिलेंडर है, सिलेंडर का अगर रेडियस आपके पास x है तो आपके पास टू पाई एक्स, ठीक है, तो टू पाई x into this length L, ये आपके पास इस पाइप में ये टोटल आपके पास इस लेयर का एरिया बनेगा। And the quantities nu d u by d x is equal to delta P. And अब ये ए एरिया यहाँ पे क्या होगा, ए एरिया है जिस पे आप एक्सटर्नल प्रेशर डाल रहे हो जो कि है पाई इंटू एक्स स्क्वायर। तो x तक अभी हम जा रहे हैं, लेटर हम इसको इंटीग्रेट करेंगे तो ये ठीक है, हम ज़ीरो से इसको r तक टोटल देख लेंगे। तो अभी के लिए जो ये लेयर है ये पाई एक्स स्क्वायर इतने एरिया की हम बात कर रहे हैं। नाउ इस एक्सप्रेशन को अगर मैं सॉल्व करूं तो इसको मैं लिख सकता हूं कि okay d u, so this quantity d u is equal to, अब यहाँ पे पाई से पाई कैंसिल हो जाता है, x से एक सिंगल x कैंसिल हो जाएगा, तो ओवरऑल आपके पास बनेगा delta P x divide by with a negative sign coefficient of viscosity 2 and L into dx। तो ये एक्सप्रेशन हमारे पास यहाँ पर बनता है। नाउ इन दिस एक्सप्रेशन अगर मैं इसे इंटीग्रेट करूं तो मेरे पास फाइनल एक्सप्रेशन बनेगा। So this value u is equal to negative of del P by 2 nu L and this quantity x का अगर मैं इंटीग्रेशन करूंगा तो ये x स्क्वायर बाय 2 इस तरीके से बन जाएगा। लेकिन इसके साथ साथ आपके पास यहाँ पर एक कांस्टेंट वैल्यू भी आएगी। अब ये जो एक्सप्रेशन है इसको हमें सॉल्व करना है, लेकिन इसमें क्या है, अभी ये जो कांस्टेंट है, जो कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन हमारे पास इस एक्सप्रेशन में आया है, इसको हमें इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो इसकी वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए हमें कोई ना कोई कंडीशन चाहिए या कोई बाउंड्री कंडीशन चाहिए जिससे हम इसके बारे में पता कर सकें, के की वैल्यू निकाल सकें। तो एक चीज़ हमें बेसिकली यहाँ पर पता है जो मैंने आपको पहले एक्सप्लेन की कि जो भी इस पाइप का सरफेस है इससे जो एडजेसेंट जो बिल्कुल लेयर है उसमें कोई भी मूवमेंट नहीं है, उसकी वेलोसिटी जो है वो u वो आपके पास ज़ीरो है। सो, मैं कह सकता हूँ कि जब x, when x is equal to r, for that u is equal to 0. So for x is equal to r, u is equal to 0. तो इस एक्सप्रेशन में अगर मैं ये वैल्यूज पुट करता हूँ तो इसको इंसर्ट करने पे मुझे मिलता है ओके, u की वैल्यू मैंने ज़ीरो पुट कर दी, x की वैल्यू यहाँ मैंने r पुट कर दी, सो k की जो वैल्यू मेरे पास बन जाती है, so this will be r square, two and two four हो जाएगा, तो ये आपके पास आ जाएगा delta P r square divide by 4, this quantity nu and this quantity L. तो ये गाइज आपके पास k की वैल्यू आ जाती है।
अब ये k की वैल्यू को अगर मैं यहाँ इंसर्ट करूँ तो मेरे पास फाइनल जो u की वैल्यू आएगी, तो मेरे पास जो फाइनल u की वैल्यू आएगी, u की वैल्यू विल बी, तो इसमें क्या है, एक नेगेटिव साइन के साथ x स्क्वायर है, बाकी सब क्वांटिटीज़ दोनों में सेम है, तो मैं सेम क्वांटिटीज़ को यहाँ मेंशन कर देता हूँ and the difference is between r square minus x square. So ये जो u है ये मैक्सिमम होगा जब x आपका ज़ीरो होगा। तो x ज़ीरो मीन्स कि जब आप सेंट्रल लेयर के बिल्कुल पास हैं तब आपकी फ्लूइड की वेलोसिटी वहाँ पर मैक्सिमम है, और जैसे जैसे आप इस सेंटर से दूर जाते जाएंगे, when this x is equal to r, तो x की वैल्यू जब मैं r पुट करूँगा तो u ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि लेयर से जो कनेक्टेड आपकी जो वेलोसिटी है फ्लूइड की वो आपकी ज़ीरो है। तो ये ओवरऑल आपके पास एक्सप्रेशन बनता है जो कि आपको बता रहा है कि दिस क्वांटिटी u वेलोसिटी जो है वो आपके फ्लूइड की क्या बन रही है at different parts. Now for deriving Poiseuille's formula, तो हमें ओवरऑल इस एक्सप्रेशन में अभी थोड़ी सी मशक्क़त और करनी पड़ेगी। So that will be like this कि बेसिकली हमें जो फाइंड आउट करना है वो है कि वॉल्यूम, कितना वॉल्यूम per unit टाइम जो है वो इस पाइप में से पास होता है। तो अगर मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ ओके वॉल्यूम, तो जिसको मैं मेंशन कर रहा हूँ ओके per unit टाइम, तो ये जो आपके पास वॉल्यूम है this will be equal to, अब हमें पता है कि फ्लूइड की हमें वेलोसिटी पता है, हमें उस पाइप का एरिया पता है, तो हम ये फाइंड आउट कर सकते हैं कि अगर हमें किसी लेयर की वेलोसिटी पता है तो एक यूनिट टाइम के अंदर कितनी जो लेयर है वो पाइप में से पास हो जाएगी, ये हम फाइंड आउट कर सकते हैं। तो ओवरऑल जो भी है आपके पास एरिया, जो कि मैं कह रहा हूँ कि एक लेयर का जो एरिया है मैं उसकी बात कर रहा हूँ कि जो एक लेयर हमने अभी कंसिडर की थी उसमें जो एरिया कवर हो रहा है हम उसकी बात कर रहे हैं, इनटू उस लेयर की वेलोसिटी। तो इससे हमें पता चल जाएगा कि कितना फ्लूइड जो है वो उसमें से पास कर रहा है। तो ओवरऑल ये एक्सप्रेशन किस तरीके से आता है कि जो एरिया है इनटू जो लेंथ है उस पाइप की, अगर मैं उसको, ये आपके पास वॉल्यूम होता है डिवाइड बाय टाइम करते हैं तो एरिया तो उस लेयर का एज इट इज़ है, लेकिन लेंथ per unit टाइम से हम उस फ्लूइड की वेलोसिटी से हम इसको कोरिलेट कर देते हैं कि कितनी लेंथ उसमें पास हो जाती है। तो इस तरीके से ये एक्सप्रेशन डिराइव होता है।
Now area of that layer, ये आपके पास क्या है? तो इसको मैं अगर लिखूं कि डिफरेंशियल ऑफ that वॉल्यूम, कितना वॉल्यूम उसमें आया, and area of that layer कि एक पाइप है जिसके अंदर आपने x के ऊपर एक लेयर आपने कंसीडर की हुई है x से dx तक, तो ये जो आपके पास A आपके पास है, ये आपको इस पोर्शन ये आपको चाहिए। अब ये पोर्शन आपके पास कैसे आएगा कि ओवरऑल जो मेरे पास क्वांटिटी है टू पाई एक्स, जिससे मुझे इसकी लेंथ मिलती है, and this quantity d x, this is it. इसके साथ अगर मैं इसकी वेलोसिटी मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो ये मेरे पास इस तरीके का एक्सप्रेशन बनाता है। अब ये क्या है, ये एक डिफरेंशियल वॉल्यूम है। अब मैं u की वैल्यू यहाँ से इसमें इंसर्ट कर सकता हूँ। तो अगर मैं u की वैल्यू इसमें इंसर्ट कर सकता हूँ तो कितना वॉल्यूम मेरे पास यहाँ पर आता है, तो टू पाई u के जो पैरामीटर्स हैं उसको भी मैं यहाँ लिख लेता हूँ। Okay, this is delta P four nu L, L को हमने अभी कंस्टेंट कंसीडर किया हुआ है। दिस क्वांटिटी एक्स, एक्स अगर इससे मल्टीप्लाई होगा तो x r square minus x cube d x, ये आपके पास इस तरीके की क्वांटिटी बन जाती है। अब इस क्वांटिटी के अंदर अगर मैं वॉल्यूम यहाँ पर कंसीडर कर रहा हूँ, नाउ इसको इंटीग्रेट करने पर हमारे पास जो रिलेशन आएगा, so that will be like कि मैं एक तो पहले इसको टू कैंसिल कर सकता हूँ, overall delta P pi divide by two nu L, और ये आपके पास जो एक्सप्रेशन है इसका इंटीग्रेशन हम करेंगे। तो ये ऑन इंटीग्रेटिंग, अब इंटीग्रेशन में जो हमारे पास x है इसकी वैल्यू क्या हो सकती है, इसकी वैल्यू ज़ीरो से लेकर r तक जा सकती है। So this is x square by two into r square minus x four by four, ये हमारे पास वैल्यू हुई और ये वैल्यू ज़ीरो से लेकर आर तक जा सकती है। फाइनली जब मैं इस एक्सप्रेशन को सॉल्व करता हूँ तो आर की वैल्यू इंसर्ट करने के बाद this will be r raise to power four by two minus r raise to power four by four. तो अगर मैं इसमें से माइनस करूँ तो r raise power four by four ये मेरे पास एक्सप्रेशन में बचता है। फाइनली ये आया हमारे पास delta P pi r raise to the four by four, तो वो टू से मल्टीप्लाई होके एट rho and this quantity L. So this quantity new, okay. So ये जो आपके पास एक्सप्रेशन बना ये है आपके पास कि कितना वॉल्यूम आपका per unit time किसी पाइप में से फ्लो हो रहा है। अब इतना तो चलो हम इस एक्सप्रेशन को देख के समझ सकते हैं कि फर्स्ट थिंग कितना वॉल्यूम फ्लो कर रहा है ये डिपेंड करता है प्रेशर पे कि कितना प्रेशर हम उस पर डाल रहे हैं। तो जैसे अब अगर, अ, केचप की बोतल में से केचप नहीं निकल रहा है तो हम उसे पुश करके प्रेशर इंक्रीज करते हैं ताकि वो फ्लो वॉल्यूम उसमें से निकल जाए। सेकेंड थिंग, अब ये R raise to the power 4 पे डिपेंड कर रहा है। तो एक सिंपल चीज़ तो हम समझ सकते हैं कि आर स्क्वायर पे कैसे डिपेंड करता है कि आर स्क्वायर तो एरिया हो गया एक तरह से, तो जितना हम एरिया बढ़ाएंगे पाइप का उतना फ्लो ज़्यादा करेगा। लेकिन ये आर फोर पे इसलिए डिपेंड कर रहा है क्योंकि इसमें इंटरनल जो आपस में लेयर्स हैं वो इंडिपेंडेंट नहीं है, सभी लेयर्स एक दूसरे को आपस में बाउंड करती हैं। तो जितनी आपके पास पाइप बड़ी होगी, खुली होगी, उतना सेंटर में वेलोसिटी ज़्यादा होने का स्कोप आपका है। तो अगर केचप की आपकी बोतल का जो छेद है, जो आगे उसका, अ, माउथ है, अगर उसको मैं बड़ा बना दूं तो वही केचप बहुत इजीली फ्लो होगी। और अगर वही माउथ जो है वो बिल्कुल स्क्वी-, एक स्क्वीजी के अंदर अगर बहुत छोटा सा है तो उसमें क्या है, वहाँ पर बहुत मुश्किल होगी और वो अपने आप ऐसे नहीं टपकेगा, आपको प्रेशर एग्जर्ट करना पड़ेगा ताकि वो उसमें से केचप उसमें से बाहर निकले। अब ये लेंथ के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। लेंथ के ये इन्वर्सली प्रोपोर्शन क्यों है? क्योंकि जितना एक पाइप का लेंथ ज़्यादा होगा उतना आपके पास ये जो लेयर्स हैं इनका एरिया ज़्यादा होगा और उनका आपस में जो इंटरेक्शन है उसकी वजह से विस्कोस फोर्स जो है वो ज़्यादा बनेगी, तो इससे वो फ्लो को कम करेगा। तो ओवरऑल ये जो फॉर्मूला है ये आपका poiseuille's formula आपको बताता है कि वॉल्यूम per unit time कितना फ्लो कर सकता है और उससे रिलेटेड सभी पैरामीटर्स सभी कंडीशंस के अंदर हम इसमें अंडरस्टैंड कर सकते हैं। एज अ समरी अगर हम देखें तो इस लेक्चर में सबसे पहले हमने विस्कस फोर्स को समझा कि viscosity क्या होती है। तो लिक्विड, अ, कोई भी जैसे हम फ्लूइड की बात करें तो उसकी लेयर्स आपस में इंटरेक्ट होती हैं, तो उस इंटरेक्शन की वजह से वो किसी भी फ्लो का अपोज करती हैं। तो एक वो फोर्स है आपके पास, एक फोर्स आप एक्सटर्नल फोर्स लगाते हो जिससे वो मूव कर पाए। नाउ जब उस फोर्सेस को हम इक्वल रखते हैं then उसका हमें एक एक्सप्रेशन मिलता है। उस एक्सप्रेशन को सॉल्व करते करते हम एक कंडीशन पे पहुंचते हैं, एक इक्वेशन पे पहुंचते हैं, जिसको फर्दर हम कुछ कंडीशन से उसमें, आ, आपके कांस्टेंट की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं और फाइनल एक एक्सप्रेशन हमें लाइक this achieve हो जाता है।
इस एक्सप्रेशन के साथ फिर हम कुछ और कंसिडरेशंस का यूज़ करते हैं जो कि वॉल्यूम per unit time से रिलेटेड है कि कितना फ्लो उसके अंदर होना चाहिए, एंड then उसको डिराइव करके फर्दर हम पॉइजलीज रिलेशन पे पहुंच जाते हैं, जो कि हमें बेसिकली ये बता रहा है कि कितना फ्लो होना चाहिए एक पाइप में से per unit volume की अगर हम बात करें तो। I hope आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। इससे रिलेटेड आपके जो भी कमेंट्स हों वो आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं, लिख सकते हैं। अगर आप इस टॉपिक को और अच्छे से पढ़ना चाहते हैं तो आप एस चंद पब्लिशिंग की इस बुक को रेफ़र कर सकते हैं। इसके ई बुक का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसी तरह के और लेक्चर सुनने के लिए और नॉलेज गेन करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और बेल आइकन ज़रूर दबाइए। Take care, have a very good day.
All rights reserved. This video has been prepared for educational purposes only. No part of it may be reproduced or copied without the permission of the copyright holder.